आज से 6.5 करोड़ साल पहले हमारी धरती कुछ ऐसी दिखती थी। जिस जगह आप बैठे हैं उस जगह dinosaurs खेला करते थे। यहाँ तक कि पानी की गहराई से लेकर आसमान की चोटी तक, 1 लाख किलो वजनीय जीव से लेकर 4 हाथियों जितने भारी पक्षी तक, चारों ओर सिर्फ इन्हीं का राज था। लेकिन फिर dinosaurs के साथ हुआ क्या जिसने एक पल में ही सब बदल कर रख दिया? और आखिर हमारे पूर्वज ही जिंदा क्यों बच पाए? और जो इतने सालों से आप dinosaurs के बारे में सुनते आ रहे हो वो गलत तो नहीं है? आइए आज की इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं। आइए समय में थोड़ा सा पीछे चलते हैं। उस वक्त धरती पर ऑक्सीजन ज्यादा होने की वजह से 30 से 35 माले जितने ऊंचे पेड़ आम हुआ करते थे और इसमें रहते थे dinosaurs. ये है 8 माले जितना ऊंचा अर्जेंटासोरस। ये एक दिन में कई जंगल चर जाया करते थे। ये है चूने के रेगिस्तान, जहां पर लाखों सालों से बारिश नहीं हुई, पर यहाँ पर भी इनका बोलबाला है। और ये है हमारा भारत जो एशिया की तरफ बढ़ रहा है। इस समय भारत की जमीन लावा से भरी हुई है और यहाँ पाए जाते थे राजासौरस। अब यहाँ का मंजर थोड़ा सा अलग है। यहाँ 7 बस जितने लंबे जीव से लेकर एक इंसान जितना बड़ा केकड़ा तक पाया जाता था। और अगर बाहर निकलकर देखें तो कई किलोमीटर लंबे अमेरिकी रेगिस्तान में पाए जाते थे टाइटेनोसॉरस। 30 हाथियों जितने भारी और 8 मंजिला से भी ज्यादा ऊंचे ये जीव आज यहाँ बच्चे पैदा करने इकट्ठे हुए हैं। दिन रोज की तरह ही बीत रहा है, लेकिन इन dinosaurs को नहीं पता था कि ये दिन धरती पर इनका आखिरी दिन होने वाला है। दरअसल मार्स और जुपिटर के बीच में बहुत सारे एस्टेरॉइड्स हमारे सूरज का चक्कर लगा रहे हैं। इस जगह को हम एस्टेरॉइड बेल्ट कहते हैं। अंत से 10 करोड़ साल पहले दो बड़े एस्टेरॉइड्स में टकराव होता है। उसी एस्टेरॉइड का एक टुकड़ा टूटकर धरती की तरफ बढ़ने लगता है। इसके बहुत सारे टुकड़े मून पर भी गिरते हैं, लेकिन स्पीड ज्यादा होने की वजह से मून का ग्रेविटेशनल पुल इसे रोक नहीं पाता और ये हमारी धरती के और करीब आ जाता है। जैसे ही ये धरती के एटमॉस्फेयर में एंटर करता है, फ्रिक्शन की वजह से इसमें आग लग जाती है। इस समय धरती पर रात के 1:30 बज रहे थे, लेकिन टकराव से ठीक 4 मिनट पहले सुबह हो जाती है और 80,000 किलोमीटर की तीव्र गति से ये धरती से आकर टकरा जाता है। और इसकी रोशनी इतनी ज्यादा थी कि आसपास के जीव तो देखने से ही अंधे हो गए।
पानी टकराव से पहले ही सूख गया और जब ये एस्टेरॉयड धरती की सरफेस से टकराया तो उससे जो ऊर्जा निकली वो आज के 10 करोड़ परमाणु बम से भी ज्यादा है। और इस धमाके से निकली 6000 डिग्री सेल्सियस की गर्मी ने आसपास के जानवरों को तुरंत ही भाप में बदल दिया। 150 किलोमीटर के दायरे की जमीन अंतरिक्ष तक पहुंच गई। और ये बात याद रखिए, अभी सिर्फ 5 सेकंड बीता है। इस धमाके से जन्मी झटके की लहर 550 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से आगे बढ़ी, जिसने पत्थरों को गोले की रफ्तार से उड़ाना शुरू कर दिया। आसपास की नदियां उल्टा बहने लगी, जंगल के पेड़ नीचे गिरने लगे और पहाड़ों ने अपना दम तोड़ना शुरू कर दिया। और इसके कुछ ही सेकंड बाद आई गर्मी की लहर ने उड़ते हुए पत्थरों को पिघलाकर लावा में बदल दिया। संपर्क में आने वाला पानी भाप बन रहा था। पलक झपकाते ही जंगल सूखने लगे, समुद्र में उबाल आना शुरू हो गई और जानवरों का शरीर जलने लगा। और ये तो बस शुरुआत है। टकराव से हजारों टन मलबा अंतरिक्ष में पहुंचा था, जो कि गुरुत्वाकर्षण की वजह से वापस पृथ्वी पर बरसने लगे। इनमें भी आग लग रही थी और ये पत्थर जहां गिर रहे थे वहां कई किलोमीटर तक तबाही हो रही थी। इस विनाश ने धरती को अंदर से हिला कर रख दिया था, जिसकी वजह से धरती पर जल्द ही भूकंप आने शुरू हो गए। भूकंप की तीव्रता ज्यादा थी, इसीलिए समुद्र के जमीन पर बैठे रेत से समुद्र का पानी मिलने लगा, जिसकी वजह से वहां मौजूद जीवों को घुटन महसूस होने लगी और उनकी मौत का भी सिलसिला शुरू हुआ। अभी सिर्फ 5 मिनट बीते हैं और बाहर मौजूद जानवरों में भगदड़ शुरू हो गई है। घटना स्थल पर पैदा हुई गर्म धूल और मिट्टी तेजी से आगे बढ़ रही थी। बादलों में धूल भरने की वजह से जमीन पर बिजली गिरने लगी और इस तूफान के बीच आने वाले हजारों टन वजनिया जानवर और पेड़ हवा में उड़ रहे थे। कुछ ही देर में ये तूफान अफ्रीका तक पहुंच गया और अब उसके चूने के रेगिस्तान इन तूफान से मिलकर बादलों में पहुंच रहे थे, जिसकी वजह से बादल जहरीले होने लगे। और इसके पीछे टकराव ने समुद्र के पानी को बादलों से भी ऊंचा उठाना शुरू कर दिया था, जिससे गर्म पानी की बाढ़ आना शुरू हो गई। और सिर्फ 5 घंटे के अंदर अंदर पूरी धरती धूल से घिर चुकी थी। इस समय धरती का टेम्परेचर कई सौ डिग्री सेल्सियस पहुंच चुका था। पूरी दुनिया के जंगलों में आग लग रही थी और धरती पर आए भूकंप ने मरे हुए ज्वालामुखियों को भी दोबारा उजागर कर दिया था। धरती का तापमान हर सेकंड बढ़ रहा था, ऑक्सीजन लेवल कम होता जा रहा था। धरती पर मौजूद बर्फ पिघलने लगी थी और समुद्रों में बाढ़ आना शुरू हो गई थी। इस विनाश के बाद ज्यादातर जमीन में रहने वाले कीड़े मकोड़े और स्तनधारी जीव ही जिंदा बचे थे। धरती की 70% आबादी विलुप्त हो चुकी थी। अभी भी कुछ dinosaur जिंदा थे, जो या तो छोटे थे या फिर उन्हें किसी गुफा ने बचा लिया था, और गहरे पानी में रहने वाले जीव भी बिल्कुल सुरक्षित थे। लेकिन ये सिलसिला ज्यादा दिन तक नहीं चलने वाला था।
कुछ ही दिनों में उन जहरीले बादलों ने पूरी धरती पर बरसना शुरू कर दिया था, जिसकी वजह से धीरे धीरे कर कर समुद्र का पानी भी जहरीला होता जा रहा था और समुद्र में मौजूद जीव भी मरते जा रहे थे। अब ये धूल से ढकी पृथ्वी धीरे धीरे ठंडी हो रही थी और कुछ ही दिनों में ये पूरी धरती बर्फ से घिर चुकी थी। लेकिन हमारे पूर्वजों को dinosaur से डरकर जमीन के अंदर रहकर कम ऑक्सीजन और कम खाने के साथ जीने की आदत थी और इस जमीन के नीचे छोटे जीवों का पूरा साम्राज्य था, जिन्होंने यहीं पर रहकर खुद को मरने से बचाया। और इस घटना के कई सालों बाद भी dinosaurs धरती पर जीवित थे। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि धरती के नीचे डर कर रहने वाले जीव आराम से धरती के ऊपर रहने लगे? इंसानों का एवोल्यूशन कैसे हुआ और वो बचे dinosaurs कहाँ गए, इनके बारे में हम पार्ट 2 में जानेंगे। पार्ट 2 भी जल्द ही आने वाला है। अगर आप पार्ट 2 देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आप जानना चाहते हैं कि हमारी धरती नर्क से हमारा घर कैसे बनी तो हमारा ये वीडियो देख सकते हैं। तो बस फिर आज की वीडियो में इतना ही। मिलता हूं मैं आपसे किसी और वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।